उमरिया में कानून व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। यहाँ पुलिस के जवानों पर उस वक्त चोरों ने हमला कर दिया जब पुलिस कोयला खदान की देखरेख कर रही थी। इस हमले में कई पुलिस वाले घायल हुए हैं। घायलों को अस्पताल पहुँचाया गया। समाज को सुरक्षा देना पुलिस का काम होता है, लेकिन जब पुलिस ही असुरक्षित है तो फिर आम जनता की रक्षा कौन करेगा? उमरिया की कानून व्यवस्था पटरी पर पड़ी है। उमरिया की कोयला खदान में चोरों ने पुलिस पर उस वक्त हमला कर दिया जब पुलिस खदान की सुरक्षा कर रहे थे। आपको बता दें कि करीब दर्जन भर से अधिक चोर चोरी की नीयत से घुस रहे थे। पुलिस वालों ने उनको रोकने की कोशिश की, लेकिन उल्टा चोर ही पुलिस पर भारी पड़ गए। इस हमले में एसआईएसएफ के जवान संजीव लोधी और अंकित जाट घायल हुए। घायलों को जिला अस्पताल पहुँचाया गया। पुलिस के बड़े अधिकारी इस घटना की जांच कर रहे हैं।
ये उमरिया जिले के थाना पाली क्षेत्रांतर्गत तीन एवं चार नंबर की जो बंद खदान है उसका स्टोर है जो खुले में है। वहाँ पे सुरक्षा की दृष्टि से एसआईएसएफ के दो जवान लगे हुए थे। उसी दौरान उन पे कुछ अज्ञात बदमाशों के द्वारा हमला किया गया, जिसमें एक हमारा जो एसआईएसएफ का जवान था उसको सिर में चोट आई है, जिसे तत्काल मेडिकल हेतु भेजा गया एवं पाली के बाद शहडोल और उसके बाद जबलपुर में अभी वो इलाजरत हैं। दूसरा एक और आरक्षक था जिसको थोड़ी कम चोट थी। इस घटना पर पुलिस ने तत्काल प्रतिक्रिया देते हुए और वहाँ पे एक प्रकरण पंजीबद्ध किया है।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।